बॉलेवुड के सबसे पॉपुलर सिंगर और रेपर यो यो हनी सिंग किसी पहचान के मोहताज नहीं है एक से बढ़कर एक गाने देकर हनी ने देश दुनिया में पॉपुलरिटी हासिल की और सब के फेवरिट बने हाला की बाइपोलर डिस ओर्डर की वजए से वे काफी समय से लाइम लाइट से दूर हैं लेकिन अब हनी सिंग पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं और धमाकेदार वापसी के लिए तयार हैं लेकिन आज हम आपको हनी की वाइप और उनकी लव लाइफ के बारे में कुछ इसी बातें बताएंगे जिसके बारे में कम ही लोग जानते हैं बताया जाता है कि उस दौरान रह पर हनी सिंग अपने नए अल्बम सॉंग को लाँच करने की तैयारी में थे यूँ तो इसके पहले भी वो अपने कुछ सॉंग्स को पब्लिकली लॉंच कर चुके थे लेकिन इस बार मामला कुछ अलग था उनकी नर्वसनेस का आलम ये था कि उनकी वजह से शूट चार घंटे लेट हो गया था कास्ट से लेकर क्रू तक सभी हनी के शॉट के लिए रेडी होने का इंतजार कर रहे थे लेकिन हनी थे की लगातार फोन पर बातें कीडा रहे थे थोड़ी देर में जैसे ही वो लड़की हनी से मिलने आई हनी की नर्वसनेस जैसे चुटकियों में गायब हो गई और हनी शॉट के लिए एक दम रेडी हो गए और उन्होंने बड़े ही शानदार तरीके से अपने नए आलबम सौन को लॉंच किया अब आप सभी के मन में ये सवाल उट रहा होगा कि वो लड़की कौन थी दरसल वो लड़की और कोई नहीं बलकी उनकी वाइप शालनी थी हनी सिंग की पतनी का नाम शालनी सिंग है और वो उनकी बच्पन की दोस्त हैं बताया जाता है कि हनी और शालनी दोनों एक ही स्कूल में पढ़ा करते थे तभी से वो बहुत क्लॉज प्रेंट्स रहे हैं